क्या आपको पता है mca करने के क्या फायदे हैं? मैं आज की इस वीडियो में आपको mca करने के चार फायदे बताता हूं। सबसे पहले, अगर आप बीसीए के बाद mca कर लेते हैं तो सबसे बढ़िया रिवॉर्डिंग करियर ऑप्शंस हो जाता है, आप बीटेक के इक्विवेलेंट हो जाते हैं। दूसरा, अगर आपको इंडिया के बाहर जाना है तो सबसे आसान तरीका यह है कि आप बीसीए के बाद mca कर लें और आसानी से आप फॉरेन अब्रॉड में किसी अच्छी कंपनी में जॉब कर सकते हैं। इसका तीसरा फायदा, अगर आप करंट ट्रेंड देखें तो AI, data science, machine learning के फील्ड में सबसे ज्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं और सबसे सेफ जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं। और चौथा और सबसे बड़ा फायदा कि अगर ये mca आप डीयू से कर रहे हैं तो उससे अच्छा ऑप्शन कोई और मिल ही नहीं सकता आपको। आज के इस वीडियो में हम डीयू से mca के बारे में डिटेल्स देखेंगे, तो चलिए स्ट्रेट अवे स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप हेडिंग देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है complete details of MCA in DU like fee, seats, colleges and eligibility. तो अगर आज के इस वीडियो में आप mca सर्च करते हुए आए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करें और इस वीडियो को रिलेवेंट लोगों तक जरूर पहुंचाएं। चलिए, सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आता है वो ये है कि इसकी eligibility criteria क्या है। तो आज अब जो पहला टॉपिक होगा हमारे डिस्कशन का वो eligibility criteria है। लेकिन जब हम डीयू से mca की बात करते हैं तो मैं बता दूं कि ये एग्जाम अब CUET PG के थ्रू लिया जाता है। उसका जो पेपर कोड है S C Q P zero nine है, जिसके लिए आप अपीयर होते हैं। उसका सिलेबस भी आज के इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो सिंपल है, क्या करना है, सबसे पहले आपको जो eligibility criteria है वो फुलफिल करना है और आपको CUET PG के एग्जाम में अपीयर करना है। तो स्ट्रेट अवे देखते हैं क्या कहता है ये। क्या प्रोग्राम स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी क्या है, देख लेते हैं। आपके पास बैचलर्स की डिग्री हो किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, लेकिन ये सफिशिएंट नहीं है। क्या सफिशिएंट है? आपके पास कम से कम एटलीस्ट वन पेपर और कोर्सेज इन मैथमेटिकल साइंस में हो, जो मैथमेटिक्स हो, कंप्यूटर साइंस हो, स्टैट्स हो, ऑपरेशनल रिसर्च हो, अंडर एनुअल मोड, और एटलीस्ट टू पेपर्स आपके पास क्या हो, मैथमेटिकल साइंसेस में मैथमेटिक्स, कंप्यूटर साइंस, स्टैट्स और ऑपरेशनल रिसर्च हो। तो ये क्या फॉर्मूला हो गया, एंड लगाया हुआ है। अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर एंड लगाया हुआ है, तो इसका मतलब है, देखिए यहां पर एंड लगाया होगा। सो वन प्लस टू का फॉर्मूला, यानी एक आपके पास मैथमेटिक्स हो और दूसरा कंप्यूटर्स के सब्जेक्ट हो, तो आप जाकर के आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल होते हैं। ठीक है, चलिए आप देखते हैं कौन ऑफर करता है। ये जो डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस है वो ऑफर करता है दिल्ली यूनिवर्सिटी के। नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो अनरिजर्व के लिए 23, एससी के लिए 9, एसटी के लिए 4, ओबीसी के लिए 16, ईडब्ल्यूएस के लिए 6 सीट्स अवेलेबल रहती हैं S C Q P zero nine में अगर आप अपीयर करते हो Delhi University MCA के लिए। आगे बढ़ते हैं। अब एक दूसरा भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन है जो सेम पेपर कोड पर एलिजिबल है, जिसको हम बोलते हैं CUET PG में S C Q P zero nine का है M S C in computer science, यानी M S C in computer science भी सेम पेपर कोड के थ्रू देते हो। आपको शायद पता हो तो मैं बता दूं कि जब CUET PG के लिए आप अपीयर होते हो तो आप कोई दो पेपर कोड सेलेक्ट कर सकते हो। पहला पेपर कोड जो होता है वो आ, आप सेलेक्ट कर सकते हो S C Q P zero nine और उसी के थ्रू दो सेलेक्ट कर सकते हो, और दूसरा आपकी मर्जी से अगर आपको कोई और पेपर कोड अपीयर करना है तो भी आप अपीयर कर सकते हैं। तो अब इसका स्पेसिफिक प्रोग्राम स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी क्या कहता है कि आपके पास बैचलर्स की डिग्री हो जहां पर छह कोर्सेज हो कंप्यूटर साइंस में और टू एटलीस्ट हो मैथमेटिक्स में अंडर सेमेस्टर सिस्टम, यानी ये क्या चला गया सिक्स प्लस टू के फॉर्मेट में चला गया, जहां पर छह कोई भी कंप्यूटर साइंस का सब्जेक्ट होना चाहिए और दो कोई मैथ का सब्जेक्ट हो, जो सेमेस्टर वाइज पैटर्न पर जाता है। फिर क्या कहता है वन बी का, bachelor's degree with at least three courses in computer science and at least one course in mathematics under annual examination system. दूसरा सिस्टम क्या है, थ्री प्लस वन का, यानी थ्री कंप्यूटर साइंस का और वन चला गया कंप्यूटर्स का। या अगर आपने BSc computer science Delhi university से किया है तो आप डायरेक्टली एलिजिबल हो जाते हो इस कोर्स प्रोग्राम में अपीयर होने के लिए। अब अगर सीट्स देखें एमएससी इन कंप्यूटर साइंस में तो कैटेगरी वन कैटेगरी टू मिलाकर के टोटल 58 सीट्स हैं। अनरिजर्व के लिए 12, एससी के लिए 4, एसटी के लिए 2, ओबीसी के लिए 8, ईडब्ल्यूएस के लिए 3। कैटेगरी टू में अनरिजर्व 11, एससी 5, एसटी 2, ओबीसी 8 और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन 3 है। सीट मैट्रिक्स चेंज होता रहता है, बट टेंटेटिवली ये लास्ट ईयर के प्रोस्पेक्टस से उठाया गया सीट मैट्रिक्स था। अब अगर हम सिलेबस की बात कर लें या paper pattern की बात कर लें, पूरा paper pattern तीन पार्ट में आता है। सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज पूछा जाएगा जिसमें लॉजिकल रीजनिंग हो गया, मैथ्स हो गया और कंप्यूटर साइंस हो गया। इन्हीं का अलग अलग डिटेल्ड सिलेबस होता है, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसमें मैथ्स का होता है। टोटल 75 क्वेश्चंस होते हैं, सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज पूछा जाएगा, सारे क्वेश्चंस कंपलसरी होते हैं और पेपर बाइलिंगुअल आता है। मार्किंग सिस्टम फोर टू वन का होता है, यानी चार पच्चीस परसेंट गलत आंसर पे डिडक्ट कर लिया जाता है और राइट आंसर पे फोर दिया जाता है, हंड्रेड परसेंट मार्क्स दिया जाता है। अब ये जो पूरा आप देख रहे हो ये पूरा का पूरा लॉजिकल रीजनिंग का सिलेबस है और ये सिलेबस आपको जो Quora Page है वहां पर मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। आपका बहुत ज्यादा समय बर्बाद ना करते हुए कि इनको रीड आउट मैं करूं, जो कि इंफॉर्मेशन ऑलरेडी अवेलेबल है, ऐसा मैं नहीं कर रहा हूं। लिंक मैंने दे दिया हुआ है, तो डिटेल्ड इसका जो सिलेबस है वो आप देख सकते हैं। मैथमेटिक्स में set theory, probability, algebra, coordinate geometry और कैलकुलस, यानी मेजरली आप देखें तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस पूछा जाता है। लेकिन अगर आप डीयू से mca करना चाहते हैं और अगर का मैथ्स का सेक्शन आपका वीक है तो पहले ही आप फिल्टर हो जाएंगे। तो मैथ्स पहला प्रायोरिटी होना चाहिए, दूसरा आपका लॉजिकल रीजनिंग हो जाना चाहिए और तीसरा कंप्यूटर साइंस हो जाना चाहिए, क्योंकि कंप्यूटर साइंस आप बेटर करेंगे और सारे लोग बेटर करेंगे, क्योंकि हर वो बंदा उसी बैकग्राउंड से आया हुआ है तो वो डेफिनेटली बेटर करेगा। बट मैथ्स का सेक्शन ही mca के लिए मेक और ब्रेक होगा। अब वो चाहे आप निमसेट की बात करें चाहे आप डीयू की बात करें। निमसेट से याद आया कि मैंने ऑलरेडी उसके ऊपर वीडियो बना रखा हुआ है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हुआ है और आई बटन पर भी दे दिया हुआ है। कंप्यूटर्स में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम और डेटा स्ट्रक्चर पूछा जाता है, प्राइमरली इसके डिटेल सिलेबस यहाँ पर गिवन है।
अब कंप्यूटर में डिजिटल फंडामेंटल्स भी आ गया, जो बेसिक चीज़ें सिखाई जाती हैं, बुलियन अलजेब्रा, बाकी चीज़ें आ गई। अब अगर हम देखें कि S C Q P zero nine के लिए कितना कंपटीशन है, आपको कितना मेहनत करना पड़ेगा, तो अगर आप ध्यान से देखें तो कंप्यूटर साइंस में 38,891 पार्टिसिपेंट्स ने पार्ट लिया था, जिसमें से 32,963 बच्चों ने एग्जाम दिया था, अपीयर हुए थे। तो 32,963 बच्चों ने एग्जाम दिया था। जो टॉपर है ध्रुव सिंगला, उनका स्कोर था 252 out of 300, that is close to, not close to, exactly 84%। इसका मतलब है कि अगर आप अच्छा करना चाहते हैं, सो अगर 220 से 240 के बीच में आपका स्कोर है तो आपके पहली कट ऑफ में आपको डीयू में अच्छा कॉलेज डैम श्योर मिल जाएगा। बट ये डिपेंड, ये भी डिपेंड करता है आपका कि उस साल की डिफिकल्टी लेवल कितनी है या कितने बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है, उसी के अकॉर्डिंग जो, अ, मार्किंग सिस्टम है या जो रैंक है वो चेंज होता है। मुझे उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा, बट डाउट आना लाजमी है, तो या तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ लें या डायरेक्टली contact करने के लिए आप गूगल पर जाकर के एच यू जी सर्च करके हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.